क्वेश्चन नंबर चार, जांच कीजिए कि क्या माइनस तेईस गुना बीस बराबर तेईस गुना माइनस बीस है। दूसरा हम देखिए पच्चीस गुना माइनस इक्कीस बराबर माइनस पच्चीस गुना इक्कीस है। तो इसको देखिए जांच करना है। तो देखिए पहला में बायां पक्ष कितना दिया हुआ है, माइनस तेईस गुना बीस, तो कितना हो जाएगा देखिए तेईस दूना छियालीस, देखिए शून्य है तो शून्य आ जाएगा यानी चार सौ साठ, माइनस प्लस माइनस होगा यानी माइनस चार सौ साठ। बायां पक्ष कितना हो गया माइनस चार सौ साठ। अब देखिए दायां पक्ष, दायां पक्ष कितना है तेईस गुना माइनस बीस, तो कितना हो जाएगा देखिए ये भी माइनस चार सौ साठ आएगा क्योंकि बस चिन्ह माइनस के साथ बीस के साथ हुआ है, बाकी अंक वही है, संख्या वही है। देखिए तेईस गुना बीस चार सौ साठ, माइनस इधर रहे चाहे इधर इसके साथ रहे, माइनस प्लस क्या होगा माइनस ही होगा, प्लस माइनस माइनस या माइनस प्लस माइनस। तो बायां पक्ष देखिए बराबर दायां पक्ष आया है तो हाँ लिखेंगे हम, तो यहाँ पे लिखेंगे बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, तो हाँ लिखेंगे। इसका आंसर क्या आएगा हाँ। ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा था क्या बराबर है तो हाँ लिखेंगे। अब देखिए दूसरा, तो दूसरा हम यहाँ पे हल करते हैं। तो दूसरा हम देखिए बायां पक्ष कितना है तो हम लिखेंगे बायां पक्ष बराबर पच्चीस गुना माइनस इक्कीस, तो देखिए कितना आ जाएगा पच्चीस गुना एक पच्चीस, हाथ में रहा दो, पच्चीस दूनी पचास, पचास और दो बावन, पाँच सौ पच्चीस यानी माइनस प्लस माइनस क्या होगा माइनस। तो बायां पक्ष कितना आ गया माइनस पाँच सौ पच्चीस। अब देखिए दायां पक्ष लेकर के देखते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे दायां पक्ष बराबर कितना दिया हुआ है देखिए माइनस पच्चीस गुना इक्कीस, तो माइनस पच्चीस गुना इक्कीस कितना आएगा पाँच सौ पच्चीस, माइनस प्लस माइनस यानी बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। देखिए यहाँ पे भी आ गया, तो हम लिखेंगे बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, तो इसका भी आंसर क्या होगा हाँ, क्योंकि दोनों बराबर आ गया है तो इसका आंसर भी हाँ होगा। पूछ रहा है कि पूछ रहा था कि बराबर है कि नहीं दोनों, तो इस तरह से हम इसको हल कर देंगे। देखिए यह है, ये सब बायां और दायां पक्ष लिखा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर पाँच का देखिए पहला गुणनफल माइनस नौ गुना माइनस पाँच गुना माइनस छः गुना माइनस तीन धनात्मक है, जबकि गुणनफल माइनस नौ गुना माइनस पाँच गुना छः गुना माइनस तीन ऋणात्मक है, क्यों? तो देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में माइनस नौ गुना माइनस पाँच गुना माइनस छः गुना माइनस तीन धनात्मक है, जबकि गुणनफल माइनस नौ गुना माइनस पाँच गुना छः गुना माइनस तीन ऋणात्मक है। तो देखिए हम लिखेंगे क्योंकि, यहाँ पे पूछ रहा है कि धनात्मक है ये ऋणात्मक है, क्यों है? तो हम लिखेंगे देखिए क्योंकि, इसके बाद इसका कारण लिखेंगे। देखिए पहले इसको समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए माइनस चारों के साथ लगा हुआ है, minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, ठीक है। तो यानी चारों माइनस है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा चारों मिल करके। देखिए माइनस माइनस क्या होगा, प्लस, यहाँ भी माइनस माइनस प्लस, और फिर दोनों प्लस मिलके प्लस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इसमें minus minus plus, plus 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 होगा, और प्लस माइनस माइनस, यानी यहाँ पे ऋणात्मक आएगा क्योंकि तीन है माइनस में, तीन संख्या है माइनस में, यहाँ पे चारों संख्या यहाँ पे माइनस में है, ठीक है। तो सम संख्या जब भी रहे माइनस में चार छः आठ, तो सब मिलकर धनात्मक हो जाएगा। जो भी सम संख्या रहे, सम संख्या जित जो जो सम संख्या उतना ही रहे, अगर संख्या माइनस में तो सब धनात्मक हो जाएगा, और अगर विषम संख्या के रूप में अगर माइनस रहे तो ऋणात्मक हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए तीन माइनस है, एक दो तीन संख्या यहाँ पे माइनस में है तो ऋणात्मक होगा, क्योंकि minus minus plus, plus minus क्या होगा, माइनस ही हो जाएगा, ठीक ठीक है। और यहाँ पे minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, तो हम लिखेंगे क्योंकि, तो देखिए जो आंसर में लिखा हुआ है वही हम लिख देंगे, क्योंकि पहले गुणनफल में ऋणात्मक संख्या चार सम बराबर बार, चार जो है सम संख्या है इसीलिए लिखा है, देखिए चार सम कोष्ठक में दिया हुआ है तो चार बार आता है, तो चार सम संख्या देखिए चार बार माइनस आ रहा है तो चार सम सम चार सम संख्या है, इसलिए यह गुणनफल धनात्मक है। जबकि दूसरे गुणनफल में देखिए ऋणात्मक संख्या तीन बार आता है, देखिए तीन बार है ऋणात्मक संख्या जो कि विषम है, इसलिए यह गुणनफल ऋणात्मक है। तो ये हम लिख देंगे क्वेश्चन नंबर पांच का पहला में। अब देखिए दूसरा में गुणनफल का चिन्ह क्या होगा यदि हम निम्नलिखित को एक साथ गुना करते हैं। ए में दिया हुआ है आठ ऋणात्मक पूर्णांक एवं तीन धनात्मक पूर्णांक। तो देखिए आठ ऋणात्मक, तो देखिए आठ ऋणात्मक मतलब आठ क्या है, सम संख्या है, आठ ऋणात्मक, तो आठ ऋणात्मक जब रहेगा तो क्या बन जाएगा, धनात्मक, ठीक है। तो आठ ऋणात्मक क्या बन जाएगा, धनात्मक, एवं तीन धनात्मक, तो देखिए तीन रहे, चार रहे, पांच धनात्मक रहे, वो तो धनात्मक ही रहेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ए में धनात्मक, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, धनात्मक, यानी गुणनफल का चिन्ह क्या होगा, धनात्मक होगा, क्योंकि आठ ऋणात्मक, आठ क्या है, सम संख्या है जो दो से कटता है, तो जैसे यहाँ पे चार था उसी तरह तो आठ सम, आठ अगर ऋणात्मक पूर्णांक रहेगा तो धनात्मक बन जाएगा, ठीक है, और तीन धनात्मक, तो वो तो धनात्मक पहले से ही है तीन, तो दोनों मिलकर धनात्मक ही आएगा इसका। अब देखिए बी में, बी में कह रहा है पांच ऋणात्मक और चार धनात्मक, तो देखिए धनात्मक कितना भी रहे वो धनात्मक ही रहेगा। अब यहाँ पे पांच ऋणात्मक कह रहा है, तो पांच मतलब विषम संख्या, देखिए जैसे यहाँ पे तीन था तो जो दो से नहीं कटता है तो पांच क्या है, विषम, तो पांच ऋणात्मक यानी वो ऋणात्मक ही रहेगा, उसका कितना भी धनात्मक से जोड़े या गुना करें, ठीक है। तो पांच ऋणात्मक है तो वो क्या, उसका गुणनफल चिन्ह क्या होगा, ऋणात्मक ही होगा, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे बस ऋणात्मक। अब देखिए सी में, सी में कह रहा है कि माइनस एक को बारह बार, तो माइनस एक को बारह बार करेंगे तो कितना आएगा, देखिए बारह क्या है, धनात्मक संख्या, बारह क्या है, सम संख्या है जो दो से कटता है, तो सम संख्या में अगर माइनस आता है तो क्या बन जाएगा, धनात्मक। तो हम लिखेंगे यहाँ पे सी में देखिए धनात्मक, ठीक है। हमेशा हमको देखना है कि सम संख्या या विषम संख्या माइनस वाला। अब देखिए डी में माइनस एक को दो एम बार, जहां एम एक प्राकृत संख्या है। अब देखिए माइनस एक को दो एम बार का रहा है, एम एक प्राकृत संख्या है, तो देखिए दो एम, तो दो एम कह रहा है यानी एम क्या है, कोई भी प्राकृत, तो दो से एक होना होगा तो दो होगा। अगर एम के जगह पे हम दो रखेंगे यानी चार होगा। अगर एम के जगह पे हम प्राकृत संख्या बोल रहा है तो कुछ भी हम रख सकते हैं। तो देखिए दो से गुना होके विषम संख्या भी सम संख्या बन जाता है। देखिए दो सम संख्या उससे गुना हो रहा है विषम संख्या तीन, तो क्या बन गया सम संख्या दो से कटने वाला। तो इसका क्या रिजल्ट आएगा, इसका रिजल्ट आएगा धनात्मक, यानी इसका गुणनफल क्या होगा, धनात्मक होगा, ठीक है। तो हम बस आंसर लिखेंगे, ये समझाने के लिए था इतना। तो डी में भी धनात्मक हो जाएगा क्योंकि दो से कोई भी अंक गुना होगा प्राकृत संख्या तो वो सम संख्या ही बन जाएगा, ठीक है, इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, धनात्मक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छह का ए, उचित गुणों का उपयोग करते हुए गुणनफल ज्ञात कीजिए।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर छः का ए है छब्बीस गुना माइनस अड़तालीस प्लस माइनस अड़तालीस गुना माइनस छत्तीस। तो देखिए यहाँ पे माइनस अड़तालीस जो है दोनों में आ रहा है, देखिए छत्तीस माइनस छत्तीस से भी माइनस अड़तालीस गुना हो रहा है और छब्बीस से भी माइनस अड़तालीस गुना हो रहा है। तो माइनस अड़तालीस को हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है, तो अंदर बच जाएगा छब्बीस प्लस माइनस छत्तीस, ठीक है, इस तरह से देखिए अंदर बच जाएगा छब्बीस। देखिए माइनस अड़तालीस को हम कॉमन ले लिए बाहर, ब्रैकेट कोष्टक के बाहर, तो छब्बीस प्लस है यहाँ पे तो प्लस का चिन्ह देंगे, माइनस छत्तीस बच गया अंदर, ठीक है। तो अब हम लिखेंगे माइनस अड़तालीस गुना छब्बीस प्लस माइनस क्या होता है माइनस छत्तीस, तो क्या आएगा आंसर इसका, यानी माइनस अड़तालीस गुना छब्बीस में से छत्तीस क्या, तो देखिए छोटा से बड़ा घट रहा है यानी माइनस दस, तो अड़तालीस दस कितना होगा चार सौ अस्सी माइनस माइनस प्लस, यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा देखिए चार सौ अस्सी। अब देखिए बी में है आठ गुना तिरपन गुना माइनस एक सौ पच्चीस, तो यहाँ पे देखिए कह रहा है उचित गुणों का उपयोग करते हुए, तो देखिए एक सौ पच्चीस अठी कितना होता है तो एक हजार होता है एक सौ पच्चीस अठी, तो पहले हम आठ गुना माइनस एक सौ पच्चीस एक साथ लिख लेंगे, फिर तिरपन से गुना करेंगे। तो देखिए आठ गुना एक सौ पच्चीस कितना होता है, माइनस लगा हुआ है तो माइनस एक हजार हो जाएगा, एक सौ पच्चीस अठी एक हजार गुना तिरपन। अब देखिए तिरपन से जब माइनस एक हजार गुना होगा तो माइनस तिरपन हजार इसका आंसर आ जाएगा, क्योंकि तिरपन पे बस तीन शून्य बैठा देंगे, ठीक है। इस तरह से देखिए उचित गुणों का उपयोग करके, तो देखिए पहले हम 125 अठी गुना करेंगे ताकि गुना करने में आसानी हो। ऐसे आठ से तिरपन, तिरपन से 125 गुना करना पड़ेगा, जो आएगा उससे तो ज़्यादा हमको गुना करना पड़ेगा, इसीलिए क्या करेंगे 125 अठी बस पहले कर देंगे तो माइनस एक हज़ार आ जाएगा, माइनस एक सौ पच्चीस गुने आठ, उसके बाद तिरपन से बस गुना करेंगे तो तीन शून्य लगा देंगे। तो इस तरह से हम क्वेश्चन नंबर बी भी बी हल कर लेंगे। अब देखिए सी में पंद्रह गुना माइनस पच्चीस गुना माइनस चार गुना माइनस दस, तो इस तरह दिया हुआ है क्वेश्चन। तो देखिए इसमें क्या करेंगे, पंद्रह गुना देखिए पच्चीस चौक सौ होता है और सौ गुने दस एक हजार, यानी माइनस माइनस प्लस, ये दोनों प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, तो माइनस क्या लिखेंगे एक हजार गुना में, ठीक है। तो माइनस एक हजार से पंद्रह में गुना करेंगे तो माइनस पंद्रह हजार इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, माइनस पंद्रह हजार इसका। तो बस हमको पहले जो शून्य आ रहा है जिससे गुना करने पे उसको ला देना है, उसके बाद आसानी से गुना कर देना है। ऐसे देखिए बहुत टाइम लगेगा, पंद्रह से पच्चीस, फिर जो आएगा उससे चार, फिर जो आएगा उससे दस, ऐसे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसीलिए पहले हम जो शून्य आ रहा हो उसको गुना कर लेते हैं, उसके बाद जो संख्या दिया हुआ है, जो प्राकृत संख्या है उससे गुना करेंगे।
अब देखिए डी में, अब यहाँ पे है माइनस माइनस इकतालीस गुना एक सौ दो, तो इसको हम लिख सकते हैं देखिए माइनस इकतालीस गुना सौ प्लस दो, एक सौ दो को हम लिख सकते हैं सौ प्लस दो, ठीक है। तो अब देखिए माइनस इकतालीस को सौ से गुना करेंगे तो हो जाएगा माइनस इकतालीस सौ प्लस इकतालीस गुना बिरासी, ठीक है। देखिए माइनस बिरासी हो जाएगा, माइनस इकतालीस गुना माइनस बिरासी, तो देखिए माइनस इकतालीस सौ प्लस माइनस क्या होगा बिरासी, यानी देखिए दोनों माइनस माइनस हो गया तो जोड़ देंगे तो हो जाएगा माइनस इकतालीस, और बिरासी जुटेगा तो चार हजार एक सौ बिरासी। तो इसका आंसर देखिए कितना आ जाएगा माइनस चार हजार एक सौ बिरासी। तो बस देखिए गुना करने से आसान है। देखिए एक सौ दो को सौ प्लस दो में हम लिख लेंगे एक सौ दो को, उसके बाद एक एक करके इकतालीस को गुना कर देंगे सौ से पहले, उसके बाद दो से, उसके बाद जो भी माइनस प्लस आएगा उसको जोड़ या घटाव कर देंगे। ई में देखिए 625 गुना माइनस पैंतीस प्लस माइनस छः सौ पच्चीस गुना पैंसठ, तो तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्लस यहाँ पे 625 है, यहाँ पे देखिए माइनस छः सौ पच्चीस है, तो हम पहले दोनों से देखिए गुना हो रहा है 625, पैंसठ से भी यहाँ माइनस पैंतीस से भी, तो 625 को हम कॉमन ले लेते हैं, अंदर क्या बच गया देखिए माइनस पैंतीस, ठीक है, प्लस है तो प्लस देंगे, यहाँ पे देखिए माइनस एक बच गया गुना पैंसठ, तो ये हो गया देखिए 625 गुना माइनस पैंतीस प्लस माइनस, देखिए माइनस यहाँ पे पैंसठ गुने माइनस एक कितना हो जाएगा माइनस पैंसठ, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस माइनस पैंसठ, इस तरह से। देखिए माइनस एक हम क्यों लिए हैं, क्योंकि 625 कॉमन लिए थे, माइनस यहाँ पे 625 है इसीलिए माइनस एक यहाँ पे कॉमन यहाँ पे रह जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्लस में हम सिर्फ कॉम 625 को बाहर निकाले हैं, माइनस 625 को हम बाहर नहीं निकाले हैं, इसीलिए माइनस एक यहाँ पे रहेगा गुना पैंसठ, तो पैंसठ गुना माइनस एक कितना हो जाएगा माइनस पैंसठ, यानी 625 गुना माइनस पैंतीस प्लस माइनस माइनस पैंसठ, तो बराबर 625 गुना देखिए माइनस माइनस क्या होगा जुट जाएगा, तो पाँच पाँच दस, छः तीन नौ एक दस, यानी माइनस सौ से अब गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस बासठ हजार पाँच सौ, ठीक है। देखिए माइनस प्लस माइनस होता है, तो इस तरह से हम पहले देखिए इसमें 625 को कॉमन ले लेंगे, उसके बाद जो अंदर बचेगा यहाँ पे माइनस एक बचेगा उस माइनस पैंसठ हो जाएगा, फिर माइनस पैंतीस और माइनस पैंसठ माइनस सौ, फिर गुना कर देंगे तो माइनस बासठ हजार पाँच सौ इसका आंसर आ जाएगा।
एफ में है सात गुना पचास माइनस दो, तो देखिए सात से हम दोनों को गुना करेंगे, पहले सात से पचास को फिर दो से, तो इस तरह लिख लेंगे सात गुने पचास माइनस है देखिए तो माइनस सात गुना दो, ठीक है। देखिए सात से पहले पचास में गुना करेंगे, फिर सात से दो में गुना करेंगे, और जो माइनस चिन्ह है यहाँ पे देंगे तो ये हो जाएगा साढ़े तीन सौ, ये हो जाएगा चौदह, तो साढ़े तीन सौ में से चौदह गया तो देखिए दस में से चार गया छः, चार में से एक गया तीन, यानी तीन सौ छत्तीस इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जी में देखिए अब है माइनस सत्रह गुना माइनस उनतीस, ठीक है। यहाँ पे देखिए माइनस सत्रह गुना माइनस उनतीस है, तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस सत्रह गुना, तो देखिए माइनस उनतीस को हम क्या लिख सकते हैं, तो माइनस उनतीस को हम लिख सकते हैं तीन माइनस, देखिए तीन नहीं एक माइनस तीस लिख सकते हैं। देखिए तीन नहीं होगा, एक माइनस तीस, तो एक में से तीस जाएगा, देखिए बड़ा छोटा से बड़ा घटाएंगे तभी माइनस उनतीस आएगा। देखिए एक माइनस तीस यानी एक में से तीस को घटाएंगे तो माइनस उनतीस आएगा। और माइनस सत्रह को हम लिख सकते हैं, देखिए माइनस माइनस नहीं तीन माइनस बीस, ठीक है, तीन माइनस बीस गुना हो जाएगा।